दोस्तों रिसर्च बताती है कि एक एवरेज इंसान अपनी लाइफ का वन थर्ड टाइम केबल सोने में स्पेंड करता है और अगर हम एवरेज ए 75 और एवरेज स्लीप टाइम 8 आर्स माल लें जो कि साइंस भी रिकमेंड करती है हमारी हेल्थी लाइफ स्टाइल के लिए तब एक परसन अपनी लाइफ के 25 साल केबल और केबल सोने में स्पेंड करता है हाँ अभी सुनने में थोड़ा सॉकिंग जरूर लग रहा होगा लेकिन वही साइस यह भी बताती है कि हम अपनी स्लीप को मैनूपलेट करके अपने स्लीपिंग टाइम को कम जरूर कर सकते हैं और अगर हम इनी आवर्स को सिक्वेंशनली कम करते हैं और एट की जगा अगर सैवन करते हैं तो तब आपका स्लीपिंग टाइम होगा लगबग 21 साल और अगर 6 करते हैं तो लगबग होगा 18 साल और अगर 5 करते हैं तो तब होगा 15 साल और अगर आप मेरी तरह ही सोचते हैं कि बचपन और बढ़ाबे में कितना भी सोएं, क्या फरक पड़ता है। तो इसलिए हम अगर एक से लेके 20 और 40 से लेके 75 की एज निकाल भी देते हैं और केबल 20 से लेके 40 की एज तक ही केबल 5 घंटे सोते हैं, तब आप 4 साल कम सोएंगे उस एक इनसान से जो 8 घंटे सोता है। अब साइद मुझे ये बताने की जरुवत नहीं है, कि इन 4 सालों में आप क्या क्या कर सकते हो। अगर इसका एक छोटा सा एक्जामपल दूँ, तो इन 4 सालों में आप इतनी बुक्स पढ़ सकते हो, जो आपको किसी भी फिल्ड में एक सक्सेस्फुल इंसान बनाने के लिए काफी हैं और आपके आसपास के लोगों से आपको काफी आगे ले जा सकती हैं। लाइफ इस्पेंट की और ना के बल निकोला टेसला ही वलकि फेमस पैंटिंग मॉना लीसा के पैंटर लियोनार्ड दविंसी नैपोलियन बनापर्ट थामस एडिसन विंस्टन चर्चिल इन सब लोगों ने मिनीमम इमाउंट स्लीप लेने के बावजूद भी एक हेल्दी और सक्सेस्फुल लाइफ इस्पेंट की क्या सिंपल सी बात है अगर आप कुछ करना चाहते हो अपनी लाइफ में तो आपको कहीं न कहीं तो सैक्रिफाइस करने ही होंगे और उसमें सबसे पहली चीज़ आती है आपकी नीद और आपका आराम इसलिए आज हम बात करेंगे एक ही बार सोते हैं चाहें वो 6 आर हो या 9 आर इससे कोई फरक नहीं पड़ता तब ऐसे स्लीप साइकल को बोलते हैं मानोफैजिक स्लीप साइकल नेच्ट आता है बाइफैजिक अगर आप अपने स्लीप स्रेडूल में थोड़ी से चेंजिस करके 8 आर सोने के बजाए बस 5 घंटे ही सोते हैं और तुरू आउट देक कभी भी एक 90 मिनिट्स की पावर नैप लेते हैं तब ऐसे स्लीप को बाइफैजिक स्लीप बोलते हैं बाइफैजिक स्लीप में आप टोटल 6.5 आफ आवर्स होते हैं अपने स्लीप साइकल से लगबग 1.5 आवर्स कम कर देते हैं और आपको बतातूं ये स्लीप साइकल बिलकुल है और दुनिया में मोस्टली लोग ये स्लीप साइकल फॉलो करते हैं और ये स्लीप साइकल पॉलिफैजिक स्लीप साइकल की फस्स स्टेज भी कहलाती है नेक्स आती है एवर्स में स्लीप साइकल इस स्लीप साइकल में आप क्रेजी लग सकता है कि इस स्लीप साइकल में आप हर 6 घंटे के बाद केबल एक 30 मिनट की पावर नैप लेते हो मतलब पूरे दिन में केबल 4 नैप खासे खरना इतना आसान होता बाइदबे लास्ट आती है उबामैन उबामैन स्लीप साइकल डामक्स कौन स्लीप साइकल से और अगर आप ऐसा किसी तरीके से कर सको तो आप खुद सोच सकते हैं कि आपकी प्रड़क्टिविटी कहां होगी और जो नाम मैंने आपको बताए थे वो सब उबामैन स्लीप साइकल फॉलो करते थे इसलिए तो वो दुनिया के लिए इतना कुछ कर पाए अब मैं आपको करने के लिए नहीं बोल रहा हूंगे आप बस आज से ही दो घंटे सोना चालू कर दो मैं बस आपको इतना बोल रहा हूं कि आप एटलिस कुछ टाइम तो अपनी नीन से कम कर सको सब्सक्राइब करते हो तो लगबग एक मन्त में आप 15 घंटे सेव कर सकते हो और ये 15 घंटे जो कि इस स्लीप में जरूरी भी है अगर सोने की पीछे की साइंस बताऊं तो सोने की सबसे लांस स्टेज होती है REM स्लीप मतलब Rapid Eyes Moment स्लीप इस स्टेज में आपको ड्रीम्स आते हैं और आपकी बोडी टेंपररिरली पैलालाइज हो जाती है और जिनकी नहीं होती उन्हें रात में इदर उदर हाथ पर फैंकते देखा भी होगा और ऐसे लोग नीद में भी चलते हैं क्योंकि उनकी बोडी ड्रीम्स पर रियाट कर रही होती है इस स्टेज में आपका ब्रेन टॉक्सिक रिमूब करता है जो तरूआउट दे आपके ब्रेन में बनते हैं तकि नेक् साही करते हैं सो अब जानते हैं कि रिसर्च इस पॉलिफैजिक स्लीप के बारे में क्या बोलते हैं रिसर्च बताती हैं कि जो इंडिवीजुल्स चार घंटे से कम और आठ घंटे से ज्यादा सोते हैं उनके डैथ रेत यानि मरने के चांसे ज्यादा होते हैं कंपेर टू उ और सोते हैं तो जाता सोना भी खतरनाक हो सकता है इन लोगों को हाई ब्लेड प्रेसर मोटापा सांस और पूर हैल्थ जैसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है नासा के हुए एक रिसर्च में उन्होंने पॉलिफाजिक स्लीप को हेल्दी बताया है नासा के हैं उनमेंसे ज्यादतर आनिमल्स पॉलिफेजिक स्लीप में ही सोते हैं रिसर्च ये भी बताती हैं कि छोटे नैप्स की बजाए बड़े नैप्स ज्यादा फायदेबंद होते हैं जैसी कि 90 मिनिट से 120 मिनिट का नैप ये नैप्स हमारे ब्रेंड के कागनेटिव फंक्शन मैमोरी अरटनेस और वीजिलेंस को इंप्रूब करती हैं एड़ लास्ट अपने स्लीप से ड्यूल में कोई भी चेंजिस करने से पहले खुद से भी रिसर्च जरूर कर लें यह किसी डॉक्टर से सला जरूर कर लें क्योंकि हमारे स्लीप पैटर्न में किये गई छोटे सी भ हो सकता है तो इस वीडियो के लिए इतना ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें कि मैं ऐसी वीडियो अप्लोड करता रहता हूं और फाइनली थैंक्स वर वाचिंग